तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले Dhruv Rathee वर्सेस elvish Yadav के बारे में। तो dhruv rathee elvish yadav के एलिगेशंस के ऊपर अपना रिप्लाई दिए। जहां गाइस आप लोगों को पता होगा कि दो दिन पहले elvish yadav dhruv rathee के अगेंस्ट एक काफी बड़ा वीडियो अपलोड किए थे, जहां पर वो उनके ऊपर बहुत बड़े बड़े एलिगेशंस लगाए थे, जैसे कि गलत लोगों से कनेक्शंस है उनका, फिर उनका एक पूरा ग्रुप है जो कि दूसरे लोगों के ऊपर मास रिपोर्ट करवाते हैं एंड और भी काफी सारे चीजें। एंड दूसरे तरफ abhi and niyu भी उनके ऊपर वीडियो बनाए थे, उनको भी dhruv rathee अपने लेटेस्ट वीडियो में रिप्लाई दिए। आप खुद सुन लीजिए उन्होंने क्या कहा।
और इससे पहले कि यहाँ कोई नया फर्जी क्लेम उठाए कि ये सारे तो बॉट्स हैं या पाकिस्तानी लोग हैं जो चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं या देख रहे हैं, मैं आपको अपनी ऑडियंस की स्टैटिस्टिक्स भी दिखाना चाहूंगा। 80% से ज्यादा व्यूअर्स इंडिया से। मैं इतना बेवकूफ नहीं हूं कि पैसे बर्बाद करूंगा बॉट्स खरीदने में या फिर पेड कमेंट्स खरीदने में। दुनिया में अगर डंका किसी का बज रहा था तो वो हमारा बज रहा था दोस्तों। ये सब देखकर इनका गोदी मीडिया, इनके गोदी यूट्यूबर्स और IT cell, पूरा गोदी सिस्टम बुरी तरीके से बौखला गया। रेगुलर वीडियोस इनके आ रहे हैं जहां पे मुझे इंसल्ट किया जाता है, कभी कुत्ता बोलकर, कभी कॉकरोच बोलकर, तो कभी बुली बोलकर। कोई झूठी खबर फैलाता है कि मैंने किसी को मरवा पिटवा दिया, तो कोई झूठी खबर फैलाता है कि मेरा एक सीक्रेट व्हाट्सएप ग्रुप है जहां पे मैं लोगों को ट्रोल करता हूं, जहां पे बॉट्स भेजे जाते हैं, हमारा एक ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप है। कुछ भी ऐसा नहीं है दोस्तों। ऐसी हरकत इनके गोदी यूट्यूबर्स भी करते हैं, कुछ भी बेबुनियाद आरोप ये मेरे ऊपर लगा देंगे, कहीं से कहीं कोई कनेक्शन जोड़ देंगे और फिर सारी जिम्मेदारी मेरे सर पर आ जाती है। भाई इन्होंने तो ये आरोप लगाया है, अब मेरा डिफेंस क्या है? मतलब मैं यही काम रह गया मेरे पास, दिन भर बैठ के इनकी फेक न्यूज को ही बस्ट करते रहो। चरण वंदना करने वाले लोग डेली बेसिस पर अपनी बदतमीजी का सबूत देते रहे और हम देश के मुद्दों पर बात करते रहे।
By the way, talking about this controversy, तो thugesh भी elvish वर्सेस dhruv rathee वाले कंट्रोवर्सी पर अपना ओपिनियन दिए। जहां कल वो अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड किए थे जहां पर उन्होंने ये कहा था।
खबरें शो एक एंटरटेनमेंट शो है, यहाँ पर हर साइड पे जोक्स लिए जाते हैं, हर चीज पे जोक्स किए जाते हैं, लेकिन साइड नहीं ली जाती, क्योंकि अगर आपको साइड लेनी है तो ये दो चैनल तो है ही। टाइटल देखो, जर्मन शेपर्ड है थंबनेल में। एक बात तो elvish भाई को जानवरों से बहुत प्यार है, सही बात। कोई बात नहीं, elvish भाई को इस वीडियो का रेवेन्यू बेल में काम आ जाएगा, dhruv rathee को इंडिया से जाने की टिकट में। बट elvish ने एक बहुत ही स्मार्ट मूव किया इस वीडियो में, ध्रुव की एडिटिंग मॉक की है, ध्रुव का बैकग्राउंड, ध्रुव का बात करने का स्टाइल सब कुछ सेम रखा है, यहाँ तक कि प्रोपोगंडा का स्पेलिंग जो कि गलत था वो भी। ध्रुव पे यह भी आरोप लगाया कि वो अपने फोटोज वीडियोस डिलीट करता है। ध्रुव भाई मेरा स्टोरेज फुल हो रहा है, थोड़ा हेल्प कर दो। कसम से अगर पोकेमॉन बैटल होता ना, एक के पोकी बॉल से जर्मन शेपर्ड निकलता, एक के पोकी बॉल से सांप निकलता।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं ashish chanchlani के बारे में। तो क्या ashish chanchlani सोशल मीडिया को क्विट करने वाले हैं? वेल बेसिकली आप लोगों को पता होगा कि वो अपने न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, काफी मेहनत कर रहे हैं। तो उसी से रिलेटेड वो अपने इंस्टाग्राम में एक पोस्ट किए थे जहां पर उन्होंने बोला कि अब अंडरग्राउंड होने का समय आ चुका है। दोस्तों पूरी ashish chanchlani वाइंस की टीम पिछले एक साल से लगी हुई है, बस आपकी ब्लेसिंग्स दे दो सेठ लोग। हम जा रहे हैं अपने जिंदगी की रिस्कीएस्ट प्रोजेक्ट पर, उम्मीद है आपको अच्छा लगे, नहीं तो बाप के धंधे पे बैठूंगा। लव you, मिलते हैं जल्द। तो ये जो उन्होंने बोला कि अंडरग्राउंड होने का समय है, शायद से उसका मतलब यह है कि वो सोशल मीडिया में थोड़ा सा इनएक्टिव रहेंगे, अपने प्रोजेक्ट पर ध्यान देंगे। बट यार ये प्रोजेक्ट को लेकर उनके फैंस काफी ज्यादा स्पेकुलेशन कर रहे हैं। एक फैन ने नीचे कमेंट करके लिखा Bigg Boss OTT season 2 parody. तो उन्होंने बोला कि नहीं, I am never doing that. फिर एक और फैन ने लिखा, भाई जो भी बना रहे हो जल्दी बनाओ, एक साल हो गया है। जिस पर आशीष रिप्लाई दिए, भाई तुम बस चीज देखना, उसमें बहुत प्लानिंग लगती है, एक बार देख लेना और मन भर के गाली मारना, ओके। बट यार चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले Maxtern के बारे में। तो Maxtern अपना पूरा लाइफ टाइम यूट्यूब इनकम को रिवील कर दिए। जी हाँ, एग्जैक्टली उन्होंने फिगर्स दिखा दिया भाई पोस्ट करके कि वो कितना कमाए यूट्यूब से। वो पोस्ट करके दिखाए कि उनके चैनल में 950 मिलियन व्यूज आए अभी तक एंड उन्होंने अर्न किया अप्रोक्सीमेटली $130,000 which is approximately 1.1 crore भाई। बट स्टिल Maxtern इसके बारे में लिखे हैं, my life time YouTube ad revenue is Saurabh Joshi one month income. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले Uk07 Rider के बारे में। तो Uk07 Rider अपने करियर को लेकर एक बहुत ही बड़ा डिसीजन लिया है। जहां गाइस वो अपने चैनल में एक journey kind of video post किए है, जिसके एंड में उन्होंने अनाउंस करके बताया कि वो अपना न्यू चैनल में व्लॉग्स वगैरह अपलोड करेंगे एंड इस चैनल में थोड़ा डिफरेंट काइंड ऑफ कंटेंट आएगा। आप खुद सुन लीजिए उन्होंने क्या कहा।
इमोशनल सी बात है मेरे लिए कहने के लिए, बट जो मैं नेक्स्ट लाइफ में स्टेप इन करने जा रहा हूँ वो लाइफ का एक नेक्स्ट पार्ट है। From a boy to a mature man की जर्नी। डेली व्लॉग्स अभी भी आते रहेंगे गाइस। डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने नए चैनल का लिंक दे दिया है, बाबू भैया। इस चैनल पे हमारी ज़िंदगी की एक नई जर्नी की शुरुआत होने जा रही है। यूपी सेवन राइडर वाले चैनल पे डेफिनेटली वीडियोस आएंगी, बट जो एपिसोड्स इस चैनल पे ड्रॉप होंगे उनका लेवल और उनका कंटेंट बहुत नेक्स्ट लेवल होने वाला है।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं इंस्टाग्राम के बारे में। तो क्या इंस्टाग्राम में भी हम लोग को अनस्किपेबल एड्स देखने को मिलेंगे? वेल गाइस यूट्यूब में तो आप लोग जब कोई वीडियो खोलते होगे तो आपको 5-10 सेकंड का अनस्किपेबल एड्स मिलता होगा, लेकिन इंस्टाग्राम में हम लोग स्क्रॉल करते रहते हैं, बीच में एड आता है बट हम लोग स्क्रॉल कर पाते हैं। लेकिन apparently according to some reports बताया जा रहा है कि टेस्टिंग चल रहा है इंस्टाग्राम में अनस्किपेबल एड्स का, कि जैसे ही एड आएगा हम लोग को 3-4 सेकंड के लिए पॉज कर दिया जाएगा हम लोग का फीड एंड हम लोग वो टाइमर खत्म होने के बाद ही स्क्रॉल कर पाएंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं hardik pandya एंड नताशा के बारे में। तो क्या hardik pandya एंड नताशा के बीच में सब कुछ सॉर्ट आउट हो गया है? वेल गाइस इनके डिवोर्स के रूमर्स के बारे में तो आप लोग जानते होंगे, बट क्या आप लोगों को पता है कि जैसे ये रूमर्स आने लगा था नताशा अपने इंस्टाग्राम से अपने वेडिंग पिक्स को हटा दी थी, जिसकी वजह से लोगों को और भी ज्यादा लगने लगा था कि भाई ये तो डिवोर्स होने वाला है। बट इनसे रिलेटेड एक गुड न्यूज आया कि नताशा ने अपने इंस्टाग्राम से सारे वो वेडिंग पिक्स को वापस ला दिया, उन्होंने रिस्टोर कर दिया वो पिक्चर्स को। तो अब कुछ लोगों को लग रहा है कि शायद से थोड़ा सा थिंग्स धीरे धीरे सॉर्ट आउट हो रहा होगा, बट पता नहीं यार, हम लोग तो नहीं बोल सकते हैं बैक एंड में क्या चल रहा है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले वरुण धवन एंड नताशा दलाल के बारे में। तो वरुण धवन एंड उनकी वाइफ नताशा को एक बेबी गर्ल हुई। जहां गाइस कुछ टाइम पहले उन्होंने न्यूज शेयर करके बताया था कि they were pregnant and finally आज वरुण धवन पोस्ट करके बता दिए कि उनको एक बेबी गर्ल हुई एंड उन्होंने कैप्शन में लिखा, our baby girl is here, thank you for all the wishes for the mama and the baby. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं आईसीसी T20 world cup के बारे में। तो भाई इस T20 world cup में सिक्योरिटी से रिलेटेड सीरियस न्यूज आ रहे हैं। रिसेंटली मैंने आप लोगों को बताया था कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच को लेकर कुछ थ्रेट्स आए थे, तो न्यूयॉर्क पुलिस डिपार्टमेंट ने अपना सिक्योरिटी को टाइट कर दिया था। बट क्या आप लोगों को पता है कि अब वहां से कुछ ऐसे रिपोर्ट्स आ रहे हैं कि टी World Cup games के दौरान पुलिस स्नाइपर्स भी रहेंगे। सिक्योरिटी को बहुत ज्यादा टाइट करके रखा गया है। बट यार चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं kylian mbappe के बारे में। तो kylian mbappe अपने से रिलेटेड बड़ा अनाउंसमेंट देते हुए इमोशनल हो गए, जहां गाइस कल उन्होंने फाइनली अनाउंस करके बता दिया कि वो रियल मैड्रिड फुटबॉल टीम को ज्वाइन करने वाले हैं। This is one of the biggest transfers यार in the football history. And इस चीज को लेकर ऑफ कोर्स वो भी बहुत इमोशनल थे क्योंकि उनका चाइल्डहुड ड्रीम था ये। वो कैप्शन में लिखे अ ड्रीम कम ट्रू, मैं बहुत ज्यादा खुश हूं to be a part of my dream club Real Madrid. It's impossible to explain कि मैं कितना ज्यादा खुश एंड एक्साइटेड हूं अभी। I can't wait to see you all and thank you for your incredible support. तो स्पीड जो क्लेम कर रहे थे कि वो डिफरेंट क्लब में जाने वाले हैं, he was wrong. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं one of the biggest thefts के बारे में। तो गाइस एक क्रिप्टो एक्सचेंज से ढाई हजार करोड़ का चोरी हो गया भाई। लिटरली जापान का एक क्रिप्टो एक्सचेंज है जिसका नाम है डीएमएम। अपेरेंटली उनका 2546 करोड़ वर्थ ऑफ बिटकॉइंस का अनऑथराइज्ड लीक हो गया। It is one of the biggest crypto theft in history. अब एक्सचेंज वाले तो बोल रहे हैं कि हम लोग इन्वेस्टिगेशन लॉन्च कर दिए इस मैटर में एंड जो भी फंड्स है कस्टमर्स का उनको रीएम्बर्स कर दिया जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं मामा अर्थ के बारे में। तो मामा अर्थ की सीईओ एक हेट कमेंट के ऊपर अपना रिप्लाई दी, जहां गाइस बेसिकली ट्विटर में एक ट्वीट काफी ज्यादा वायरल जा रहा था जहां पर बेसिकली एक यूजर लिखी थी कि अगर आप मामा अर्थ के प्रोडक्ट्स कहीं भी देखते हो उसको उठाओ एंड सीधे डस्टबिन में फेंक दो। एंड नीचे वो मामा अर्थ के प्रोडक्ट्स का फोटो डाल दी थी बोलते हुए कि बहुत फालतू है, फेंक दो इसे। अब ये ट्वीट जब वायरल गया तो मामा अर्थ की सीईओ खुद उनको रिस्पॉन्ड करते हुए लिखी, sorry you woke up with a lot of hate, I hope you will feel better soon. अगर आप प्रॉब्लम को एड्रेस करती तो मेरे को अच्छा लगता वो देखकर, बट यहाँ पर तो मेरे को कोई एग्जैक्ट प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है। आपने बस एक फोटो लिया है एंड हमारे प्रोडक्ट को बस आप हेट कर रही हो। अगर कोई एग्जैक्ट प्रॉब्लम है, कोई कंसर्न है तो प्लीज हम लोग को बताओ। I am one DM away, मैं आपका हेल्प कर सकती हूँ। बट फिर वो यूजर उनको रिप्लाई करते हुए बोली, I am glad कि आप भी फाइनली जाग गई हो। मैं अपना ऑनेस्ट फीडबैक शेयर कर रही थी, कुछ हेटफुल ट्वीट नहीं था ये। आप ऑनेस्ट रिव्यूज को हैंडल नहीं कर सकते हो, इतना डिफेंसिव क्यों हो रहे हो? और ये खाली मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस नहीं है, बहुत सारे लोगों को इश्यूज हो रहा है एंड मैं ऑलरेडी अपने कंसर्न्स को शेयर कर चुकी हूँ, बट अभी भी मेरे को कोई ढंग का फीडबैक नहीं मिला। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले एक आदमी एंड पुलिसमैन के वायरल वीडियो के बारे में। तो गाइस पुणे से क्लिप वायरल जा रहा था जहां पर एक आदमी ट्रैफिक पुलिसमैन का पैर को दबा रहे थे। अब दूर से देखकर तो ये बहुत वियर्ड लग रहा था कि पुलिसमैन ऐसे सबके सामने पैर क्यों दबवा रहे अपना। लोग को ये वीडियो देखकर गुस्सा आया, बट लेटर इससे रिलेटेड एक क्लैरिफिकेशन बताया गया कि ये जो सीनियर पुलिस ऑफिसर थे he is diabetic and उनको अचानक से सिवियर लेग क्रैम्प आ गया था जब वो काम कर रहे थे। तो जैसे ये पर्सन नोटिस किए कि वो पुलिसमैन को थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है तो वो उनको हेल्प किए बस। तो यहाँ तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल चिंतन खोनकार व्लॉग ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, then crypto gaming ने भी कंप्लीट कर चुके हैं वन हंड्रेड के subscribers, then dose of Factobites ने कंप्लीट कर चुके हैं one million subscribers and finally Bharatiya Janata Party ने कंप्लीट कर चुके हैं सिक्स मिलियन सब्सक्राइबर्स। तो many many congratulations to all of them. तो चलिए अब एक इंटरनेशनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले स्ट्रीमर pokimane के बारे में। तो pokimane अपने एडिटर से रिलेटेड एक डिस्गस्टिंग स्टोरी बताए। जहां गाइस एज यूट्यूबर शायद आप लोगों को पता होगा कि हमारे एडिटर्स रहते हैं एंड हमारे एडिटर्स को हम लोग Hours and hours of footages देते हैं जिसको वो एडिट करके हम लोग को देते हैं। बट pokimane अपने एडिटर से रिलेटेड स्टोरी रिवील करके बताई कि अपेरेंटली उनके एडिटर उनको बहुत लेट लेट वीडियोस भेज रहे थे एंड जब वो उनसे पूछी कि क्या हुआ तब वो आगे से बोले कि मैं जब आपके फुटेजेस वगैरह को देखता हूं while editing then I can't stop touching myself. Literally भाई आप खुद सुन लीजिए वो क्या बताई।
That the reason why he would sometimes turn around videos a week or two late is because he couldn't stop touching himself. To me, his, in a way, employer of many, many months.
तो यहाँ तो चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। न्यूज सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ न्यूज भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स में मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। तो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.